अब हम सॉल्व करेंगे सेक्शन सी ग्रामर। अभी ग्रामर में हम आज क्या करने वाले हैं? प्रीपोजिशंस। अभी प्रीपोजिशंस तो हमने सीख लिया है, राइट? तो हम इजीली पहले हम यहाँ पे तो अंडरस्टैंड कर ही लेंगे कि क्या है चीज, ठीक है? एक बार हमारा फिर से रिवीजन हो जाएगा। The frog is in the pond. In यानी अंदर, जो मेंढक है वो तालाब के अंदर है। The clown is behind the elephant. ये जो जोकर है वो एलिफेंट के पीछे है। The tiger sat under a tree. Tiger है वो पेड़ के नीचे बैठा है। Rohit stood between his friends. Rohit अपने दोस्तों के बीच में खड़ा है। The frog is on the rock. Rock के ऊपर बैठा है मेंढक। The girl is in front of the chair. जो चेयर है उसके आगे ये लड़की खड़ी है। The words in red show the relationship between two or more things in a sentence, right? They are called prepositions. हमने देखा है ये सब। In the sentence one, the word in shows the relationship between frog and the pond. इन दोनों के बीच में क्या रिश्ता है वो हमें बता रहे हैं। It tells us where the frog is. Frog is in the pond, right? तो इसी तरीके से ये सब चीजें हैं प्रीपोजिशंस। अभी हम सॉल्व करेंगे इसकी exercise C1. क्या है sentence? Complete the words, complete the following sentences using on, in, under, in front of, between and behind. इन सब में से किसी एक से हमें fill in the blanks fill करनी है। यूज पिक्चर क्लूज. हमें पिक्चर दिए गए एज अ क्लू, तो वो हमें आंसर के लिए लिखना है, ठीक है? ऑन यानी ऊपर, इन यानी अंदर, अंडर यानी नीचे, इन फ्रंट ऑफ यानी के आगे, बिटवीन यानी दोनों के बीच में, एंड बिहाइंड यानी पीछे। ओके, सबके बारे में पता चल गया? ओके, तो अब हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। First, book is dash the table. ये बुक है वो कहाँ है? टेबल के ऊपर है, right? The book is on the table. The monkey is dash the wall. अभी देखो मंकी ये वॉल है उसके पीछे है, तो पीछे के लिए क्या था? Behind. The monkey is behind the wall.
Next, there are ten flowers dash the vase. अभी ये जो वास है उसके अंदर है, राइट? फ्लावर्स आएगा in. The cat is dash the chair. अभी कैट कहाँ पे बैठी है? चेयर के नीचे। नीचे के लिए क्या है? अंडर। ठीक है। Red butterfly is dash the yellow butterflies. यहाँ पे देखो बहुत सारे बटरफ्लाईज है, उसमें से रेड बटरफ्लाई कहाँ है? Between the yellow butterflies, right? Yellow butterflies जो हो, जो है उनसे उनके बीच में रेड बटरफ्लाई है, right? The car is dash the house. अभी कार कहाँ है? हाउस के आगे है, तो क्या आएगा? इन फ्रंट ऑफ। ओके, तो ये exercise C1 आपको सॉल्व हो गई। ओके, अभी हम सॉल्व करेंगे exercise C2. उससे पहले क्या सीखना है हमें? आर्टिकल the सीखना है। अभी वो कहाँ पे यूज होता है पहले तो वो देख ले। When we speak of a person, an animal or a thing for the first time we use, use a and an. जैसे कि हम किसी भी चीज के बारे में पहली बार बात करें तो वहां पे हम अ और एन लगा दे। But when we speak of them again, फिर हम उसके बारे में फिर से बात करें तो वहां पे हम द का यूज करते हैं। Okay, for example, a frog was jumping around a pond. जो फ्रॉग था वो यहाँ वहां तालाब में कूद रहा था, तालाब के आसपास। यहाँ पे हमने अ फ्रॉग लिखा, लेकिन वापस से हमने उसी फ्रॉग के बारे में बात की, इसलिए क्या लिखा हमने? The frog was feeling hot. जो फ्रॉग था वो उसे गर्मी लग रही थी, राइट? अभी देखो second example, an elephant was sitting under a tree. जो एलिफेंट था वो, जो ट्री था, जो पेड़ था उसके नीचे बैठा हुआ था एलिफेंट। अभी उसी एलिफेंट के बारे में हमने दोबारा बात की, इसलिए हमने लिखा द एलिफेंट वाज हंग्री। जो हाथी था वो भूखा था। ओके, तो अभी हमें exercise C2 उससे रिलेटेड है, वो हमें फिल करनी है, सॉल्व करनी है। ओके, क्या है क्वेश्चन पहले पढ़ ले। Fill in the blanks with article a an and the. अभी सबसे पहले तो बताओ आर्टिकल ए कहाँ पे लगेगा? जहां पे हम, अ, जो A E I O N U ये पांच लेटर्स है, उसके अलावा के जितने भी लेटर्स है वहां पे आएगा आर्टिकल ए।
वॉवेल्स नहीं है, वहाँ पे आर्टिकल ए आता है। जहाँ पे वॉवेल्स हो, वहाँ पे आर्टिकल एन आता है। और द कहाँ लिखना है? अगर किसी आर्टिकल, किसी चीज़ के बारे में हम पहले बात कर लिए, फिर वापस से उसी चीज़ या उसी एनिमल या उसी पर्सन के बारे में अगर बात कर रहे हो, तब हमें ये द लिखना है, ओके? चलो अब हम सॉल्व करते हैं। First, dash tiger sat under a tree. तो a tiger sat under a tree आएगा। अभी उसी टाइगर के बारे में हम दूसरी बार बात कर रहे हैं। क्या लिखना है? Tiger wanted to rest, okay? यहाँ पे हमने अ लिखा, लेकिन टाइगर के बारे में वापस से बात हुई, इसलिए हमने द टाइगर लिखा। अभी a frog jumped into dash pond. अभी ये देखो, यहाँ पे पी लेटर से स्टार्ट हो रहा है, यानी क्या आएगा? अ आएगा, ओके? और फिर से हम पॉन्ड के बारे में ही बात करिए, क्या आएगा? The pond. Frog jumped into a pond. The pond had beautiful lilies in it, okay? हमने पॉन्ड के बारे में पहले बात की, इसीलिए आर्टिकल ए लिखा, लेकिन उसी के बारे में दोबारा बात की, इसीलिए द लिखा है। Next, dash ox was sitting in a shade. Dash ox was tired. यहाँ पे ऑक्स है, वॉवेल है A E I O N U, उसमें से एक है ओ, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा? एन आएगा। और उसी ऑक्स के बारे में अगर हम दोबारा बात कर रहे हैं, इसलिए वहाँ पे आएगा the. An ox was sitting in a shade. The ox was tired. Okay. Next, Leela is wearing dash yellow frock. Leela जो है वो येलो कलर का फ्रॉक पहनी है, इसलिए हम लिखेंगे अ येलो फ्रॉक। लेकिन अगर उस फ्रॉक के बारे में दोबारा बात कर रहे हैं, इसीलिए हम लिखेंगे the. Leela is wearing a yellow frock. The frock was the frock is very pretty. Okay, समझ में आ गया यहाँ तक? ओके, अब हम लिखेंगे सेक्शन सी। उसमें क्या करना है? राइटिंग करनी है हमें। कैसे? राइटिंग सेंटेंसेस, हमें सेंटेंसेस बनाने हैं। यहाँ पे देखो, ये डक के बारे में भी सेंटेंसेस लिखे हैं। डक, डक्स आर स्विमिंग. यहाँ पे दो बतख है, इसलिए हमने डक्स लिखा है प्लूरल में, मैनी डक्स है इसीलिए। Ducks are swimming.
The white ducks are swimming अभी वहाँ पे लिख रहे हैं कि कलर कौन सा है उसका। व्हाइट डक्स आर स्विमिंग फिर the two white ducks are swimming in the pond इस तरीके से सेंटेंस बना है कि ये दो सफ़ेद कलर की बत्तख है, वो तालाब में तैर रही है। हमें उसी तरीके से यहाँ पे हमें सेंटेंस बनाने हैं। Look at the picture and make this make three sentences हमें तीन तीन सेंटेंसेस बनाने हैं। Each out of frogs and fish use the words from the box यहाँ पे फ्रॉक्स के बारे में वर्ड्स दिए गए हैं और यहाँ पे फ़िश के बारे में। हमें इसी का यूज़ करके तीन तीन सेंटेंस बनाने हैं, ठीक है? और किसके हेल्प से? यहाँ पे देखो, यहाँ पे हेल्प दी गई है उसी तरीके से। फॉर एग्ज़ाम्पल हम फ़र्स्ट क्या लिखेंगे? The frogs are sitting okay the frogs are sitting हमने फ्रॉग्स एंड सिटिंग का यूज़ किया, ठीक है? फिर नेक्स्ट क्या लिखेंगे? The green frogs are sitting जो हरे कलर के फ्रॉक्स है, मेंढक, वो बैठे हुए अभी वो लोग कहाँ पे बैठे हुए हैं? वो ऑन the leaves और कितने हैं? टू क्या लिखेंगे? Two green frogs are sitting on the leaves okay इस तरीके से हमने तीन सेंटेंस फ्रॉक्स के बारे में बनाए। अभी उसी तरीके से आपको फ़िश के बारे में बनाने हैं। First the fish are swimming यहाँ पे देखो, बहुत सारी है, लेकिन उसका मैनी में भी फ़िश ही रहेगा। फ़िश का फिशिश नहीं हो जाएगा okay the fish are swimming next the red fish are swimming red colour की फ़िश है, वो स्विम कर रही है। फिर और लास्ट सेंटेंस क्या बनेगा? The three red fish are swimming in the pond okay समझ में आ गया? वेरी गुड और आपको ये सारी एक्सरसाइज सॉल्व हो गई तो हमें क्या मिलेगी? एक्चुअल worksheet आपको ये pdf फ़ाइल अटैच करके भेजने वाली हूँ। तो ये worksheet आपको खुद से सॉल्व करनी है ओके राइट न्यू वर्ड्स यहाँ पे आपको न्यू वर्ड्स लिखने हैं। फिर क्वेश्चन टू क्या है? राइट वर्ड मीनिंग यहाँ पे आपको वर्ड मीनिंग लिखने हैं। फिर question three complete the following answer यहाँ पे आंसर्स आपको फिल करने हैं। फिर circle the odd words in each set यहाँ पे ऑड वर्ड्स जो है उसे हमें निकालने हैं, उसके ऊपर सर्कल करना है। और लास्ट क्वेश्चन क्या है? Write whether the sentence is true or false हमें बताना है कि ये सेंटेंस सही है कि गलत। For example it was a cold day तो वो कोल्ड डे था? नहीं हॉट डे था, इसलिए यहाँ पे आएगा एफ़ फॉल्स का ओके इसी तरीके से आपको ये worksheet सॉल्व करनी है।
समझ में आ गया? हमने जितनी भी एक्सरसाइज सॉल्व की वो आपको टेक्स्ट बुक और नोटबुक दोनों में लिखनी है। Have a nice day.